Hello everyone, this is the first video of the chapter Biological Classification, which is the second chapter in the class 11th biology. Second chapter है ये। और आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम लोग Five kingdom classification, बेसिकली हम एक इंट्रोडक्शन देखेंगे क्लासिफिकेशन का, क्लासिफिकेशन किस तरह से किया गया बायोलॉजिकल वर्ल्ड का, और बहुत ही इंट्रो देखेंगे, बहुत ही जो लिमिटेड है जो आपके एनसीईआरटी में है उसके बारे में हम चलिए बात करते हैं। देखिए Aristotle, ये नाम आपने सबने सुना होगा कि हिंदी में जैसे अरस्तु भी बोलते हैं। Aristotle वाज द अर्लीस्ट, सबसे पहले थे जिन्होंने अटेम्प्ट किया, ये कोशिश की कि क्लासिफिकेशन किया जाए on the basis of scientific method, मतलब साइंटिफिक बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया। उन्होंने सिंपल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टर्स के, मतलब जो एक्सटर्नल करेक्टर्स, मॉर्फोलॉजी मतलब एक्सटर्नल, एक्सटर्नल करेक्टर्स के बेस पे उन्होंने क्लासीफाई किया प्लांट्स को ट्रीज, श्रब्स और हर्ब्स में। ये Aristotle थे जिन्होंने क्लासीफाई किया। ही ऑल्सो डिवाइडेड, उन्होंने डिवाइड किया था एनिमल्स को भी दो ग्रुप में। एनिमल्स को दो ग्रुप में, एक वो जिनमें रेड ब्लड होता है और एक वो जिनमें रेड ब्लड नहीं होता, that means RBC नहीं होती हैं। तो एक थे इनेमा जिनमें रेड ब्लड था और एक थे एनेमा जिनमें रेड ब्लड नहीं था। That means उन्होंने प्लांट्स को ट्रीज, श्रब्स और हर्ब्स में डिवाइड किया और एनिमल्स को इनेमा और एनेमा में डिवाइड किया। लिनियस के टाइम में, carolus linnaeous नाम सुना होगा आपने, तो लिनियस के टाइम तक जो एक टू kingdom classification था, two kingdom system of classification जो प्लांटे और एनिमेलिया का था, ये डेवलप था। और उस समय जितने भी प्लांट्स थे और एनिमल्स थे वो इन दो kingdom में रखे जाते थे। This system was used till very recently, मतलब बहुत बाद तक ये सिस्टम जो टू kingdom classification सिस्टम है ये यूज होता रहा था। This system did not distinguish, इस सिस्टम में सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये था कि इसमें डिफरेंस नहीं था यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स में। That means eukaryotes और प्रोकैरियोट जो थे वो सिमिलर kingdom में थे। यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो थे वो भी सिमिलर ग्रुप को बिलोंग कर रहे थे इसमें। और फोटोसिंथेटिक और non photosynthetic, that means photosynthetic जैसे ग्रीन एल्गी हैं और नॉन फोटोसिंथेटिक जैसे फंजाई हैं, ये सब भी सेम ग्रुप को बिलोंग करते थे। तो ये सब काफ़ी इसके ड्रॉबैक्स थे। तो जो ऑर्गेनिजम्स का क्लासिफिकेशन था प्लांट्स और एनिमल्स में, ये बहुत ही ईजिली डन हो गया था, ईजी टू अंडरस्टैंड था भाई। ऑब्वियसली इस अर्थ पे दो तरह के ऑर्गेनिजम्स हैं, एक प्लांट्स एक एनिमल्स, तो ईजी है। एंड इसमें क्या था कि बहुत ज़्यादा, मतलब लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म जो थे, कई ऐसे ऑर्गेनिज्म थे वो जो ना प्लांट की कैटेगरी में आते ना ही एनिमल की। That means uh, that did not fall into either category. देखिए टू kingdom जो सिस्टम था उसके अकॉर्डिंग प्लांटे में आपके algae, fungi, bacteria, bryophyte, pteridophyte, spermatophyta, मतलब सब ये सब इसमें आ जाते थे प्लांटे में। और एनिमेलिया में Coelenterata, Porifera, Platyhelminthes, Mollusca, Nemathelminthes, Annelida, Echinodermata, Chordata, ये सब आ जाते थे। देखिए जो टू kingdom Classification था, टू kingdom Classification ये बहुत लंबे समय तक यूज़ हुआ है और पर उस समय तक मतलब बहुत ही ज़्यादा चूँकि बहुत ज़्यादा डीप में स्टडी नहीं हुई थी ऑर्गेनिजम्स की, तो उनको वहाँ तक कोई परेशानी ज़्यादा नहीं हुई। But a need was also felt for including, अब ज़रूरत धीरे धीरे जैसे जैसे स्टडी बढ़ती गई वैसे वैसे ज़रूरत भी महसूस हुई। बिसाइड ग्रॉस मॉर्फोलॉजी, मतलब सिर्फ, सिर्फ एक्सटर्नल फीचर्स को देख करके ही नहीं, बहुत सारे अदर फीचर्स हैं जिन पे भी हमको ध्यान देना है। तो साइंटिस्ट ने ध्यान दिया cell स्ट्रक्चर पे, नेचर ऑफ cell वॉल पे, nature of wall, mode of nutrition, habitat पे, रिप्रोडक्शन के मेथड्स पे और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स पे भी ऑर्गेनिजम्स की, इन सब जो हैं क्राइटेरिया, इन सब पे जब उन्होंने ध्यान दिया और इन सबको ले करके चले तो फिर वो टू kingdom Classification जो सिस्टम था वो अप्रोप्रिएट नहीं था। तो क्लासिफिकेशन सिस्टम जो था living organisms का, उसमें लगातार चेंजेस आते गए, बहुत सारे चेंजेस होते गए, जैसे जैसे समय आगे बीतता गया चेंजेस उसमें होते गए। देखिए प्लांट और एनिमल ये दो kingdom जो हैं ये हमेशा से कांस्टेंट रहे हैं। हर तरह के मतलब जितने भी डिफरेंट टाइप के सिस्टम आए उन सभी क्लासिफिकेशन सिस्टम में प्लांट और एनिमल kingdom जो हैं ये कांस्टेंट बने रहे। हाँ, लेकिन जो इनमें जैसे जैसे इनके अंडर में जो ऑर्गेनिजम्स आ रहे थे उनमें जैसे जैसे वेरिएशन आता गया तो इनके अंडर में, इस kingdom के अंडर में जो भी चेंजेस थे उनमें जो अदर kingdom है उनके नंबर और नेचर जो हैं वो बढ़ते गए। Have been also under differently different scientist और दूसरे जो अदर किंगडम्स थे वो भी नए नए तैयार हुए जैसे जैसे अलग अलग साइंटिस्ट क्लासिफिकेशन के बारे में ऑर्गेनिजम्स के स्टडी करते गए। That means animal kingdom और plant kingdom, that means Animalia और प्लांटे, ये दो कांस्टेंट बने रहे और इनके अलावा और भी kingdom ऐड हुए। एक बहुत ही फेमस नाम है Robert Harding Whittaker, R H Whittaker, 1969 में इन्होंने प्रपोज किया था एक Five kingdom Classification, जो सबसे ज़्यादा मोस्ट एक्सेप्टेड जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो इन्होंने दिया था। The kingdom defined word, अब इन्होंने जो Five kingdom Classification दिया था उसमें थे मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे और एनिमेलिया। That means इन्होंने ये Five kingdom का क्लासिफिकेशन दिया था, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे और एनिमेलिया, ये Five kingdom classification दिया था। जो मेन क्राइटेरिया, that means जो उन्होंने मेन क्राइटेरिया यूज किए थे अपने क्लासिफिकेशन सिस्टम में, वो थे cell structure, thallus organisation, mode of nutrition, nutrition का क्या तरीका है, रिप्रोडक्शन का मेथड क्या है, और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप। फाइलोजेनेटिक का मतलब है एंसेस्ट्रल रिलेशनशिप, मतलब ऐसा नहीं है कि जो कोई बहुत ही प्रिमिटिव टाइप है वो बहुत बाद में ऐड हुआ है और जो बहुत ही डेवलप्ड है वो बहुत पहले प्रिमिटिव ग्रुप में ऐड हो गया, ऐसा नहीं। तो that means एक फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग जो है उन्होंने इन किंगडम्स को जो है कैटेगराइज किया था, बनाया था। Let us look, चलिए हम लोग देखते हैं Five kingdom classification system में और ये समझते हैं कि क्या इश्यूज और कंसिडरेशन, मतलब क्या ध्यान दिए गए जिसने इन्फ्लुएंस किया जो क्लासिफिकेशन सिस्टम को प्रभावित किया, ऐसे कौन से इश्यूज थे। जो अर्लियर क्लासिफिकेशन सिस्टम थे, that means जो पहले क्लासिफिकेशन सिस्टम थे उसमें bacteria, blue green algae, fungi, mosses, ferns, gymnosperms और ये और जो एंजियोस्पर्म थे, ये सभी के सभी प्लांट kingdom में आते थे। लेकिन R H Whittaker के क्लासिफिकेशन सिस्टम में इनको इनके cell स्ट्रक्चर, इनके थैलस ऑर्गेनाइजेशन के, इनके मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे क्लासीफाई किया गया। देखिए जो, जो करेक्टर जो इस पूरे होल kingdom को यूनिफाइड करता है वो ये होता है कि जो सभी ऑर्गेनिजम्स हैं उन सभी में cell वॉल होती है, that means सभी में cell वॉल है। This place together groups has widely differed in there, और इसके बाद जो दूसरे ग्रुप्स थे उसमें और दूसरे कैरेक्टरिस्टिक्स में डिफरेंसेस थे। It brought together, अभी इसमें हुआ क्या कि जो cell वॉल के बेसिस पे जो प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया थे और जो ब्लू ग्रीन एल्गी थे, ये ये सब जो थे वो दूसरे अदर ग्रुप्स यूकैरियोटिक्स से डिफर हुए। It also group together, इन्होंने यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स जो साथ में थे, जैसे क्लेमाइडोमोनास है, स्पायरोगैरा है, इसको एल्गी में रखा। क्लासिफिकेशन जो था did not differentiate between, इन्होंने हेट्रोट्रॉफिक ग्रुप को डिफ्रेंशिएट नहीं करता था। जो क्लासिफिकेशन था that means fungi है और जो ऑटोट्रॉफिक ग्रीन प्लांट्स हैं, that means इसमें डिफ्रेंशिएशन नहीं था, बट Five kingdom classification में ये डिफ्रेंशिएशन हुआ। They also showed a characteristic difference in their cell wall composition. इनमें वॉल कंपोजिशन था, जैसे कि फंजाई की जो cell वॉल होती है वो काइटिन की बनी होती है, that means chitin एक it is a kind of carbohydrate और इसकी बनी होती है, जबकि जो ग्रीन प्लांट्स हैं उनमें सेल्यूलोज जो कार्बोहाइड्रेट होता है उसकी cell वॉल होती है, तो इसलिए फंजाई का जो kingdom था वो अलग किया गया। When such characteristics were considered, जब इन सब कैरेक्टरिस्टिक्स को ध्यान दिया गया, the fungi were placed in a separate, तो R H Whittaker ने फंजाई को उसके वॉल मटेरियल और उसके मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे उसको एक अलग kingdom दिया, kingdom fungi.
जितने भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स थे जो साथ में थे उनको रखा गया kingdom मोनेरा में, एंड और जो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स थे उनको रखा गया kingdom प्रोटिस्टा में। That means जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक था इसका भी उन्होंने डिफरेंशिएशन प्रॉपर किया। तो kingdom प्रोटिस्टा जो थे इसमें आपके क्लेमाइडोमोनास, क्लोरेला और जो यूनिसेलुलर जैसे एल्गी प्लांट प्लांट्स हैं और इसमें cell वॉल भी है, इसमें आपके पैरामीशियम है, अमीबा है, जो पहले एनिमल kingdom में रखे गए थे वो वापस इसमें kingdom प्रोटिस्टा में रखे गए हैं, क्योंकि ये सभी क्या हैं, यूनिसेलुलर हैं। इसका मतलब kingdom प्रोटिस्टा का जो मेन फीचर था, जिसमें से कुछ ऑर्गेनिज्म पहले प्लांट kingdom में थे, कुछ एनिमल kingdom में थे, तो उनको वहाँ से हटा करके kingdom प्रोटिस्टा उनके लिए एक अलग बनाया गया और उसमें इनको रखा गया। तो जो पहले प्लांट ये क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला जो प्लांट kingdom में थे उनको kingdom प्रोटिस्टा में करा गया, और जो पैरामीशियम अमीबा ये जो एनिमल kingdom में थे जिनमें cell वॉल नहीं थी उनको भी kingdom प्रोटिस्टा में रखा गया। That means kingdom protista में यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक थे जिसमें cell वॉल हो या ना हो। It has put together organisms which in earlier classification, इन्होंने उन ऑर्गेनिजम्स को साथ में रखा जो पहले वाले classification सिस्टम में डिफरेंट डिफरेंट kingdom में थे, और ये तब उन्होंने किया क्योंकि जो क्राइटेरिया था क्लासिफिकेशन का वो बाद में बदला। क्लासिफिकेशन के क्राइटेरिया के बदलाव से इन्होंने ऑर्गेनिजम्स को उनके अलग-अलग ग्रुप जो हैं वो अलॉट किए। देखिए this kind of change will take place future too. और देखिए इस तरह के जितने चेंजेस थे कि जैसे ऑर्गेनिजम्स को उनके पुराने kingdom से हटा के दूसरे kingdom में रखा गया, नए kingdom को बनाया गया, इस तरह के चेंजेस जो हैं ये फ्यूचर में आगे भी होते रहेंगे depending upon the improvement in our understanding. जैसे जैसे हमारी जो अंडरस्टैंडिंग होगी, मतलब जो भी इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप है ऑर्गेनिजम्स का या उनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर के रिगार्डिंग जो अंडरस्टैंडिंग है वो जैसे जैसे इंप्रूव होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे classification सिस्टम में मॉडिफिकेशन होता रहेगा। Over time an attempt has been made to evolve a classification system which reflects. अब आगे आने वाले समय तक धीरे धीरे classification सिस्टम और इम्प्रूव होगा जिसमें सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल या रिप्रोडक्टिव सिमिलरिटीज ही नहीं हो बल्कि फाइलोजेनेटिक पे भी ध्यान दिया जाए। That means उनकी एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, उनकी एंसेस्ट्रल रिलेशनशिप के बेसिस पे भी वो classification सिस्टम रिफ्लेक्ट करता हो। इस चैप्टर में हम लोग आगे पढ़ेंगे तीन kingdom main, kingdom Monera, Protista और फंजाई, जो whittaker सिस्टम में थे, Five kingdom classification सिस्टम में। लेकिन जो दो kingdom है, kingdom प्लांटे और kingdom एनिमेलिया, इनके लिए आपके लिए अलग चैप्टर हैं, प्लांट kingdom और एनिमल kingdom के नेम पे, जहां पे हम लोग इसको डिटेल में स्टडी करेंगे। तो प्लांट और एनिमल kingdom हम लोग अलग पढ़ेंगे और इस चैप्टर में हम लोग आपके मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, ये तीन जो आपके kingdom है इनको स्टडी करेंगे। देखिए Five kingdom classification सिस्टम के बेसिस पे कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर अगर हम देखें तो जो लिनियर ये आपके R H Whittaker थे, इन्होंने cell wall, cell type, cell wall, nuclear membrane, body organisation और मोड ऑफ न्यूट्रिशन, इतने करेक्टर्स पे मेन ध्यान दिया। अब देखिए मोनेरा में जो है cell टाइप है प्रोकैरियोटिक, बाकी प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया ये सभी क्या हैं, ये सभी यूकैरियोटिक हैं, ठीक है। और cell वॉल का अगर देखें तो cell वॉल मोनेरा में नॉन सेल्यूलोसिक थी, दैट मीन्स पॉलीसेकेराइड जो है प्लस एमिनो एसिड, मतलब सेलुलोज की बनी नहीं थी और डिफरेंट पॉलीसेकेराइड से और एमिनो एसिड, ये दोनों मिक्स आपकी cell वॉल दिखती है मोनेरा में, मेनली बैक्टीरियल cell वॉल की बात कर रहे हैं हम लोग। और प्रोटिस्टा में cell वॉल जो है वो कुछ ऑर्गेनिजम्स में, कुछ यूनिसेलुलर में प्रेजेंट है, फंजाई में प्रेजेंट है बट उसमें सेलुलोज नहीं होता, उसमें काइटिन होता है। और प्लांट में सेलुलोसिक cell वॉल होती है, जबकि एनिमल kingdom एनिमेलिया में cell वॉल एब्सेंट होती है। अगर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करें तो मोनेरा चूंकि प्रोकैरियोटिक है तो इसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है। बाकी सभी यूकैरियोटिक हैं तो सभी में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी क्योंकि सभी में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है। अगर हम बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन का मतलब कि यूनिसेलुलर है, मल्टी सेलुलर है, तो मोनेरा चूँकि अभी आपने बात की कि वो प्रोकैरियोटिक है, यूनिसेलुलर है, तो सिंपल उसका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर लेवल का है। प्रोटिस्टा भी यूनिसेलुलर होता है, यूकैरियोटिक होता है, लेकिन तो भी इसका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर लेवल का है। लेकिन फंजाई जो है वो मल्टी सेलुलर और यूनिसेलुलर दोनों हो सकता है। जो प्लांटे हैं उसमें टिश्यू और ऑर्गन्स भी प्रेजेंट होते हैं। एनिमल में आप tissue, organ system, organ level, इन सभी तरह के बॉडी ऑर्गेनाइजेशन दिखेंगे जैसे जैसे आप lower animals to higher animals चलेंगे। अगर मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें तो आपको पता है कि जो मोनेरा हैं वो ऑटोट्रॉफिक होते हैं, जिसमें फोटोसिंथेटिक और कीमोसिंथेटिक दोनों तरह के आपके मोनेरा आ जाते हैं। हेट्रोट्रॉफिक भी आ जाते हैं, सैप्रोफिटिक भी आ जाते हैं और पैरासिटिक भी आ जाते हैं। ये सभी आपके मोड ऑफ न्यूट्रिशन पाए जाते हैं मोनेरा में। प्रोटिस्टा चूंकि यूनिसेलुलर यूकैरियोट है तो इसमें ऑटोट्रॉफिक होगा, फोटोसिंथेटिक होगा और हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन भी दिखेगा। हेट्रोट्रॉफिक में आपको, अ, पैरासिटिक, होलोजोइक, सैप्रोट्रॉफिक सभी तरह के न्यूट्रिशन दिखेंगे। फंजाई आपको पता है कि ये इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है, that means ये फोटोसिंथेटिक नहीं है, तो that means ये सैप्रोफिटिक होगा या पैरासिटिक होगा, that means इसका न्यूट्रिशन हेट्रोट्रॉफिक होगा, मोड ऑफ न्यूट्रिशन। प्लांटे आपको पता है कि ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं क्योंकि इनमें सभी में फोटोसिंथेसिस होती है, तो ये फोटोसिंथेटिक होंगे, ठीक है। और एनिमेलिया जो है ये हेट्रोट्रॉफिक है, दूसरे पर डिपेंड करता है, इसमें होलोजोइक और सैप्रोफिटिक दोनों तरह के मोड ऑफ न्यूट्रिशन एनिमल्स में आपको दिखेंगे, पैरासिटिक भी दिखेगा। तो that means ये आपका जो था ये R H Whittaker का Five kingdom classification system था, जिन्होंने, अ, जिनमें R H Whittaker ने living organisms को Five kingdom में क्लासीफाई किया गया है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे और एनिमेलिया। यहाँ पे हम लोग सिर्फ उतना लेके चल रहे हैं जितना आपके एनसीईआरटी में दिया गया है। जो हमारी neet सीरीज़ के वीडियोस होंगे उसमें हम आपको एक एक जो आपका kingdom है उनको बहुत ही डिटेल में लेकर के चलेंगे और आपको कंप्लीट उसके बारे में डिटेल जो है नॉलेज देंगे। तो इस वीडियो में फ़िलहाल हम लोग इतनी ही बात करेंगे, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो क्वेश्चन ज़रूर पूछे कमेंट सेक्शन में। चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए क्योंकि ऐसे दूसरे वीडियोस आपके लगातार इसमें आते रहेंगे, जिससे आपकी कंप्लीट जो हमारा टारगेट है, आपकी प्रिपरेशन है biology की, वो हो जाए और 70 आउट ऑफ 70 का हमारा टारगेट जो है वो फुलफिल हो। तो तब तक के लिए thank you all and have a nice day बेटा।